हेलो स्टूडेंट, आज की वीडियो सबसे पहले रिजल्ट जो है आ चुका है, यही बताना था किनका रिजल्ट आ चुका है। आपका bcom, bcom जो है semester 2, और ये मैं बात कर रहा हूँ एनईपी। इस बार बड़ी स्पीड में रिजल्ट निकाला, 1 के बाद 2 का भी पहले निकाल दिया, यानी अब बहुत क्लियर है कि du के अंदर जो पहले चीजें चलती थी वो चीजें नहीं है, अब सब कुछ सिस्टमेटिक चल रहा है। देखो semester 1 का तो आपका रिजल्ट कितना लेट आया था, अब देखो semester का भी रिजल्ट निकाल दिया। अब इसके बाद आप पहुँच चुके हो सर semester 3 में, और semester 3 bcom program की मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे। semester 3 में आपके पास सब्जेक्ट्स जो है that is financial management, that is principle of marketing, और लास्ट है हमारा बिजनेस स्टैट्स। यानी तीनों सब्जेक्ट अपने आप में इंपॉर्टेंट भी है रियल लाइफ के लिए और प्रैक्टिकल भी है। चलो प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग का मान लेते हैं ये थ्योरेटिकल है, लेकिन वो प्रैक्टिकल, बाकी तो दोनों प्रैक्टिकल है, ठीक है ना। और आपकी डेट शीट भी आ चुकी है। कुछ बच्चों का ऐसा रहता है कि भाई पहले फॉर्म भरेंगे तब पढ़ेंगे, रिजल्ट आएगा तो पढ़ेंगे। अब रिजल्ट भी आ गया है और फॉर्म मान के चलो आ ही गया और डेट शीट भी आ ही गया है। तो आपके पास अगर मैं बात करूँ ना, तो आपके पास जो समय बचा है वो अक्टूबर के अंदर, आज 8 तारीख है, मान लो 20 दिन, नवंबर के अंदर मान लो 30 दिन, और दिसंबर के अंदर मान लो 15 दिन। यानी आपके पास ओनली 65 डेज है और आपके पास एग्जाम है 7, जिसके अंदर फाइनेंशियल मैनेजमेंट और बिजनेस स्टैट्स एक बहुत बड़ा चैप्टर है जिसे आपको समझना पड़ेगा, ठीक है। ऑल्दो bcom जो ऑनर्स वाले बच्चे हैं ना, उसके अंदर एग्जैक्टली सेम syllabus है, बस यहाँ पे उनको डाल दिया गया है बिजनेस मैथमेटिक्स, तो बिल्कुल सेम है ये सारा, ठीक है ना। बस हमारा किसके स्टैट्स की जगह पे बिजनेस मैथमेटिक्स है। और भाई semester 5 वाले बच्चों का तो रिजल्ट कब का आ चुका है, फिर भी मैं देख रहा हूं कि वो अभी इतने एग्रेसिवली नहीं पढ़ रहे हैं। अब आप खुद रिस्पॉन्सिबल होंगे अपने लाइफ को लेके। मैं सभी बच्चों को कहना चाहूंगा, अगर नहीं पढ़ोगे तो जो मार्क्स हैं आपके, आप ध्यान रखिएगा, जो मार्क्स हैं वो मार्क्स आपके डाउन हो जाएंगे और डाउन होने के बाद आप आगे कुछ नहीं कर पाओगे। मैं पहले ही आपको अलर्ट कर रहा हूं, अभी भी कुछ नहीं गया है, अभी भी आप पढ़ सकते हैं अच्छे से और अच्छे मार्क्स ला सकते हैं, ठीक है ना। semester 2 का मुझे अभी ज़्यादा अवेयर नहीं हूं कि रिजल्ट कैसा रहा, अभी मैं बच्चों से पूछूँगा रिजल्ट के बारे में, कॉर्पोरेट अकाउंट का पेपर कैसा रहा। अगर किसी जो बच्चे पास आउट हैं, जितने भी मार्क्स आया हो वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दें, और जिन बच्चों के किसी सब्जेक्ट में बाय चांस अनफॉर्चुनेटली अगर पेपर अच्छा गया था, उस पेपर में पास नहीं हुए, ईआर आ गया, तो वो भी डिस्क्रिप्शन के अंदर डाल दें। और रिजल्ट देखने के लिए आपको sol एग्जाम की वेबसाइट पे जाना पड़ेगा, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। जो बच्चे YouTube, मैं YouTube पे भी देख रहा हूँ ना, बच्चे नहीं पढ़ रहे और कुछ सब्जेक्ट में बच्चों को कंफ्यूजन है, मैं वो भी बता दूँ। काफी बच्चे जो है, जैसे कि मेरे फाइनेंशियल मैनेजमेंट की ओल्ड वीडियो देख रहे हैं या फिर और किसी सब्जेक्ट की पुरानी वीडियो, तो हर बार मैं कमेंट में देखता हूँ कि सर हम ये क्लासेस देख लें तो ठीक रहेगा, नहीं रहेगा। तो देखो, आप कॉन्सेप्ट कभी बदलता नहीं, कॉन्सेप्ट तो वही है, देख सकते हो, लेकिन जो थोड़ी बहुत बीच में चेंजेस आता है, जैसे कि अभी जैसे सुनने में आ रहा है कि यूनिट नंबर फाइव में से कुछ पोर्शन काटे जा रहे हैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट में, तो वो चेंजेस तो मैं हर बच्चों को रिकमेंडेड करूँगा कि भाई आपको नई वीडियो जब मिल रही है तो आप नई वीडियो को ही फॉलो करिए, तो ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। एक सब्जेक्ट है प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग, तो बच्चे कई बार कह रहे हैं कि सर प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग की वीडियो नहीं आ रही है, तो मैं आपको कहना चाहूँगा, शायद आपको दिख भी जाए, कॉपीराइट के इशू की वजह से ना तो दिक्कत हो गई। अब अब मेरे कई वीडियो पे ना कॉपीराइट भी लगा हुआ है, अगर आप देखेंगे ना, मैं दिखाता हूँ, कहाँ गया भैया, कहाँ गया। अभी कुछ वीडियो को हमने डिलीट भी किया है। अभी देखो एक वीडियो चेकिंग में जा रहा है, इस पे भी कॉपीराइट लगा हुआ था, इस वीडियो पे भी कॉपीराइट का इशू आया हुआ था, जबकि बहुत पुरानी वीडियो है ये, इस पे भी कॉपीराइट का, तो कॉपीराइट लग जाता है, इस पे अभी शो भी नहीं हो रहा तो लग जाता है। तो इसलिए हम प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग में, क्योंकि हम प्योरली टी आर जैन बुक करवा रहे हैं या फिर कोई अदर पब्लिशर, तो वो उनकी भाई उनका भी अपना कहना सही होता है, बच्चों को इस तरीके से सारी चीज़ें मिल जाएगी तो हमारी बुक्स कहाँ बिकेंगे। मेहनत होती है भाई, मैं बुक्स को लिखता हूँ, बुक्स को जब बनाता हूँ तो मुझे पता होता है कि कितनी मेहनत होती है कि करेक्शन, क्वेश्चन सेलेक्ट करना, उसको आंसर को ईजीएस्ट से ईजीएस्ट वे में देना। एक किताब को बनाना बहुत आसान नहीं है, बहुत मुश्किल काम है वो, ठीक है ना। तो ये मैं YouTube के ऊपर इसकी वीडियो जो प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग है मैं क्लियर कर दूं, क्योंकि बच्चे भरोसे में बैठे रहते हैं, फिर लास्ट में बोलेंगे सर आपने हमें फंसा दिया। तो इसकी वीडियो YouTube पे बहुत कम आएगी, कॉन्सेप्ट वाइज जिसमें कॉपीराइट का इशू नहीं आएगा वही आएगा, पूरा सिलेबस तो इसका YouTube पे नहीं हो पाएगा। इसलिए भाई मैं कहता हूँ जिन बच्चों को बाय करना है वो बाय करके ले लीजिए, आपको जिनको नहीं अफोर्डेबल है आप बोलिए टीम को, डेफिनेटली आपको जो डिस्काउंट पड़ता है जितने में भी आपको लगता है कि ये आपको मिल जाना चाहिए वो ले सकते हैं। दूसरा सर फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो ओल्ड वाली वीडियो वो मैंने क्लियर कर दिया, नई वीडियो से सारी के सारी पढ़ने आपको, ठीक है। जो बच्चे कोर्स भी लेना चाहते हैं, देखो YouTube पे जो बच्चे शुरू से YouTube पे पढ़ रहे थे स्टार्टिंग से, उनको कोई ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाब से कोर्स लेने का, उनका ठीक चल रहा है। लेकिन जो बच्चे अभी ज्वाइन हो रहे हैं तो वो कोर्स लेके पढ़ लें, क्योंकि फाइनेंशियल मैनेजमेंट और ये कोर्स लेके मैं पढ़ने के लिए इसलिए नहीं कह रहा कि मेरा कोर्स बिक जाएगा। मेरा पर्पस ये है कि आपको पुरानी वीडियो एक सिस्टमेटिक रिकॉर्डिंग लेक्चर से मिल जाएंगे और डाउट आपके सॉर्ट आउट हो जाएंगे, क्योंकि कम समय बचा है, इसको मद्देनजर रखते हुए बोल रहा हूँ। और फीस भी स्ट्रक्चर, जिन बच्चों को जो भी प्रॉब्लम है डिस्क्रिप्शन में सारे लिंक है, उनसे बात करिए, अफोर्डेबल वो फीस बता देंगे। आप अगर नहीं पे कर सकते आप डिस्कस कर लिए, बता दीजिए सर हमारा ये जेन्युइन प्रॉब्लम है, तो डेफिनेटली हेल्प की जाएगी। ऐसा नहीं है कि हेल्प नहीं होगा आप बच्चों का, ठीक है। मेरा पर्पस तो सिर्फ आपको गाइड करना है, क्योंकि एफएम के अंदर सिर्फ एक यूनिट बचा हुआ है, सिर्फ एक यूनिट पेंडिंग है एफएम के अंदर, बाकी सारा लगभग खत्म हो गया। इसके बाद रिवीजन टेस्ट भी देखोगे ना तो मैं टेस्ट भी डाल दूंगा किस तरीके से टेस्ट को हम चेक करते हैं, क्योंकि थोड़ा सा हमारे सर्वर में भी और एप्लीकेशन भी अपडेट हो रहा है। तो टेस्ट सारी यूनिट एक यूनिट बची हुई है, तो उसको इस तरीके से करना है, ठीक है ना। बिजनेस स्टेट्स में भी काफी सिलेबस खत्म हो गया। हमारा टारगेट है कि हम नवंबर पंद्रह तक अपना सिलेबस खत्म करें, उसके बाद फिर टेस्ट भी ले रहे हैं, जैसे कि इस फ्राइडे को भी टेस्ट है, अपकमिंग टेस्ट रखा है हमने। तो आप जब तक टेस्ट नहीं देंगे, और टेस्ट ना मैं लाइव चेक करके आपको बता देता हूँ कि हाँ ये ये कमी है, सीधा सीधा जो बच्चे का टाइम होता है लाइव यहाँ पे पीडीएफ ओपन कर लेते हैं, हर बच्चों को बता देते हैं ये इसमें कमी है, तो उसमें थोड़ा आपको इंप्रूवमेंट मिल सकता है आपका प्रेजेंटेशन। क्योंकि कई बार क्या होता है हम आंसर तो ठीक लिखते हैं लेकिन प्रेजेंटेशन अगर गलत है तो वहां भी कहीं ना कहीं हमारे नंबर कट जाते हैं, जिसकी वजह से हमारे कम नंबर आते हैं आंसर हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट होने के बाद भी। तो होपफुली आप समझ में आ गई होगी आपको सारी बातें। रिजल्ट आ गया है, डिस्क्रिप्शन में आप कमेंट में जरूर डालिएगा किसका क्या रिजल्ट रहा। जिसको बाय करना है वो बाय कर सकते हैं, जो YOUTUBE पे पढ़ रहे हैं YOUTUBE पे पढ़ते रहिए। लेकिन मैं हर बार यही कहता हूँ लास्ट में कि आप पढ़ने लगिए, पैंसठ दिन बचे हैं, बहुत कम दिन बचे हैं। आप मान के चलिए एक वीडियो के लिए आपको एक हफ्ता मिल रहा है एक सब्जेक्ट के लिए, क्योंकि पैंसठ दिन है और पैंसठ दिन को आप डिवाइड करोगे तो कितने मिल रहे हैं, अगर सात से डिवाइड करोगे तो एक हफ्ते के आसपास ही मिलेगा, एक हफ्ते दस दिन आठ नौ दिन मान के चलो। तो इतनी जल्दी खत्म करना। और semester पाँच वाले बच्चे जो हैं वो भी अवेयर हो जाएं, वो मैं देख रहा हूँ वो कंफ्यूज हैं, कर लेंगे ना, पहले जैसे हो जाएगा ना, क्या है लास्ट में पढ़ लेंगे ना। भैया पाँच आपका बहुत क्रूशियल है और अब आपको पेपर के साथ साथ कोई अदर कोर्स, चाहे कैट हो चाहे आपका नेट के एग्जाम की प्रिपरेशन हो, वो अभी के अभी आपको कर लेना ज्वाइन, या एसएससी की प्रिपरेशन साथ के साथ लेके भी चलना होगा और पढ़ाई भी लेके चलना होगा, ठीक है ना। क्योंकि ग्रेजुएशन के बाद फिर आपको एकदम से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी, तो इस बात का ध्यान रखिएगा, ठीक है। होपफुली आपको थोड़ी हेल्प मिली होगी। जिसका रिजल्ट आ गया बहुत बहुत उनको कॉन्ग्रेचुलेशन। जिनका किसी पेपर में बाय चांस रह गया है तो आपके पास मौका है semester पाँच में इस गलती को सुधारने का। लेकिन अगर semester तीन में भी आप गलती कर दो सॉरी चार में सुधारने की गलती है, लेकिन semester तीन में अगर आपने गलती कर दी तो पांच में मौका नहीं मिलेगा जनरली आपको सुधारने का, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो चलिए हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर।
और इनकम टैक्स के काफ़ी बच्चे बोल रहे हैं अमेंडमेंट, वो भी मैं लेके आऊँगा। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।